आज special lecture आर्गनेस किया जा रहा है वरना आम तोर पे health lecture पब्लिक गार्डन की जानिव की जानिव से हर पहले संडे को आर्गनेस किया जाता है उस लिहाज से next संडे जो पहला संडे है आर्गनेस किया जाएंगा जो रेगिलर है आज की लेक्चर की खासबाद यह है कि World Heart Foundation USA की जानिव से हर साल वन तीस स्टमबर को World Heart Day मनाया जाता है और इसकी शुरुआद सन दो हजार में हुई है दो हजार से लेके आज तक तकरवन यह चौदवा साल है यह World Heart Foundation की जानिव से यह World Heart Day मनाया जा रहा है तो इसकी जो तारीख है जो बन तीस स्टमबर है जो यानि कि कल है क्योंकि कल पीर है आम तो के हमारी लेक्चर इत्वार को होते हैं तो यह सोचा गया है कि हम इत्वार को रखना मुनासिब रहेगा तो केर होस्पिटल की जानिव से यह लेक्चर मुनासिद किया जा रहा है और आज का टापिक है Preventive Healthcare in Cardiology कि किस तरीखे से हम अपने आपको काडियाक प्रॉब्लम से बचाया जाए हाजरी आपको मालूम है इससे पहले भी कई लेक्चर्स केर हॉस्पिटल, अपोलो और मेडिसीटी वगएरा से और्गनेस के गए है हाट के उपर और जितने भी स्पीकर्स यहाँ पर बात किये हैं हाट के जो प्रॉब्लम्स हैं पुरी दुनिया में जिस तरीके से हो रहे हैं हिंदुस्तान में जिस तरीके से हो रहे हैं और हैदरबाद में जिस तरीके से हो रहे हैं उसके बारे में जिकर करते आ रहे हैं तकरीबन स्पीकर्स का काईना यह था के का जन्या दुन्या वे जितने भी हार्ट प्राब्लम्स हैं सुम्बे ज्यादा हिंभी तानِ हिंभाड़ों कि भशेश। यहां पर के हिंभी की ने काडियलोगी सूसाइटी आफ इंडिया ऐख चाह्त अर्पर्देश में और खास्तों से हआधरबाद में उनके मताबिक हिंदुस्तान में सुम्मे ज्यादा प्रैक्टिसिं काडियालोजिस्ट हैजरबान में है और जो काडियालोजिस्ट का मतलब या तो वो डियम होना चाहिए या तो डिये होना चाहिए दिप्लोमाइन काडियालोजी तकरीबन यहाँ पर 225 काडियालोजी प्रैक्टिस करते हैं यह कहें दूसरी बाफ यह है जब काडियालोजी की ट्रीटमेंट की बात चीज़ चलती है तो होस्पिटल में इंफरस्ट्रक्टर की जुरूरत होती जिसको हम कैटलाब करते हैं कैटलाब वो एक्ट्यूंट है जहां पर काडियाल प्रोसीजर जैसे अंजियोग्राम, अंजियोपलास्टी वगरा करते हैं और आपको सुनके ताच्चूप होगा के हिंदोस्तान में संब में ज्यादा कैटलाब बो हैदराबाद में है तकरीबरD 48 cat webs यहां पर काम करते हैं और हिंदुस्तान में जैसे wishawara का पर्ड़व है वाहां पर 8 से 9 cat lab काम करते हैं जैसे डाक साव है केर गर्व से काम करते है जहां तक मुझे मालूँ है तकरीबरD 8 से 10 cat lab केर गुरूप में यहाँ पर यह प्रोसीजir करने के मियर इसके लावा यह कहा जाता है कि दुनिया में सुन में ज्यादा चीपेस्ट जो प्रोसीजर है अंजिवरम जो जो बल्लॉकेज है ँसको पता करता है अंजिवरम वो हद्रबाद में होता है कहीं ने होता है और पुरी दुनिया में भी कहीं ने होता है इस ओल्ली ए हंडेड यूस डालर हंडेड यूस डालर में अंज्योग्राम करने का जो मामला है वो सिर्फ हैदराबाद में होता है हिंदुस्तान की खुश्किसमत ही रही कि बहुत बड़े काडियोलोजी यहां पर है, बद्खिसमती यह रही कि बहुत ज्यादा बीमार लोग भी यहां पर है, जब काडियोलोजी की बात करते हैं, तो जिन्दुस्तान में जिस तरीके के नाम आते हैं, जैसे डाक्टर दीवी शेकी, नाराय नुदयाले, नरेश च् विदान्ता मेडी सिटी, इस तरीके से हधराबाद में सुमाराजी, प्रसाद राव और गोपी चन, आज डाक्सा बात कर रहे हैं, दिर्मर कुमाल जी, सुनी कपूर, तो इतने लोग हैं, एक चीज मैं कोट करना चाहता हूँ, नाराय नुदयाले हॉस्पिटल, जिनका कहन करना है कि हिंदुस्तान के 17 फिस जितने काडियक प्रोसीजर होते हैं, वो करते हैं, तो डाक्टर डेवी शेटी जिसके चेर्मेन है, बाइलूर में रहते हैं, ऐसी मुलाकात का अकसर मौका मिलता है, तो मैं उसे सवाल किया था, कि आप ये काडियक जो प्राबलम है, किस त हैं में, तो यह जो लड़के होते थे, वो अपने बुड़े वालिद को मेरे पास लाते थे इलाज करने के लिए, और बदखिसमती से अब जो बुड़े वालिद हैं, वो अपने यह बच्चे को लाते हैं काडियक इलाज कराने के लिए, ऐसे काडियक जिस ये मेरे बदखि किस्मति की बात है कि वालने न अपने बच्चों को इलाज कराने अब लेकर आ रहे हैं इसका मतलब क्या है 25 साल की उमर में भी यह प्राप्लम से हैं हाजरी आम तोर पर 5-6 मिनिट नेते हैं इसकी वज़े यह हैं कि जो लोग आ रहे हैं वो जमा हो सकें जहां तक काडियालोजी का प्राप्लम है कई रिसर्च की जानिब से मालूब किया गया है कि वो इस नमबर वन किलर दटो प्रीमेचूर किलर जो नेचरल डेथ होती है उसस इसी वज़े से साहिटी वज़े से उसमे नम्बर वन खिलर पूरी दुनिया में है यह कडियाल प्राप्लम है है आम तोर पहर हाट डिसीज कहते हैं मगर मेडिकल साइंसेज में हाट डीसीज बनके कोई मड़ी नहीं होता है जो बीमार होने का जो मामला है वह आटरी का है श तो CBD का जो प्राप्लम है, काडियो स्टिलर डिसीस, जिसे तकरीबन हर साल 2 करोड आजमी पुरे दुनिया में खतम होते हैं और हिंदुस्तान में भी संग में ज्यादा खतम होने का जो प्रिमेचूर डेज कहते हैं, उसका जो मामला है, वो काडिया प्राप्लम है, CBD's का, और 70% लोग जो मेंट्रो सिटीज में हैं, इसका मतलब यह है कि जो सिटीज है, कैपिटल सिटीज इंक्लूडिंग आजराबाद, जो एज गुरूप उन्होंने कहा कि 25 साल से, 25 तो 69 यह की जो एज है, उसमें लोगों को 70% रिस्क है, कि काडियाग प्राप्लम हो सकता है, यह कर इसी दरीधर से इंडिया टुडे ने 2010 में 10 मेजर किल्लस हिंदूस्तान में जो है, जो मौत की जो वज़े हैं, उसमें नमबर वन जो परसंटेज है, वो ताडियाग प्राप्लम है, नमबर वन है, तक्रीवन 26% है, हर चौता आदमी हिंदूस्तान में अगर वक्स से पहले खतम होता है, तो वो ताडियाग प्राप्लम से होता है, दूसरा जो रीजन है, वो रेसिपेटरी है, तरफुस का सास का मामला है, थर्ड जो है वो तीबी का मामला है, तो मैं समस्ता हों के क्या है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्शर है, और पब्ली गर्डन वाकरस और केर हास्पिटल ने इनिशेटिव लिया है, कि इस इंपॉर्टेंट लेक्शर को यह वर्ल्ड हाट डे, जो कल है, हम आज सेलिबरेट कर रहे हैं, और मालूमात हासिल हो, अब जहां तक, आज के लेक्शर का तालोग जैसे मैंने जिकर किया है, यह प्रिवेंटिव केर के दूर रहा जाए, मैं समझता हूँ कि वो एक काडियालोचिस की कहेंगे आपसे, कि किस तरीके से हम दूर रहे हैं, तो डाक साब का जो तालोग है, डाक साब ने MPPS किया है, GSPM Medical College कानपूर, डाक साब का तालोग है, घाजियाबास से, UP से, मगर आपकी जो पढ़ई ही मेडि 1992 में किया है, उसके बाद General Medicine, MLB Medical College, जहांसी, 1995 में कम्लीट किया है, जैसे मैंने इससे पहले भी जिकर किया है, जो medical field होती है, वो MPPS, MD के बाद, वो DM में जाते हैं, सूपर स्पेशालिटी में, डाक साब का तालोग है, DM सूपर स्पेशालिटी में, काडियालोजी से तालोग है, वो GSVM, Medical College, कानपूर, जहांसे वो MPPS किये थे, वह ही से वो DM काडियालोजी किये है, 2000 में, 2000 के बाद, 2000 में, वो Care Group of Hospitals, हैदराबाद, जोईन किये है, as a consultant काडियालोजिस्ट, और वहाँ पर, as a senior consultant काडियालोजिस्ट, अभी भी काम कर रहे हैं, और डाक साब का तालोग ह काडियालोजी के इलाबाँ, intervention, काडियालोजी, काडियालोजी और काडियोथ्या treasic surgeon, दो तरीपे, काडियोजीस्ट होता है, जो इलाज करता है, डवा की इस्तेमाल से, और city surgeon जो होता है, वो surgery करता है, जैसे παई-पास surgery है, इन दोलोगे बीच में, एक profession है, उसको हम, intervention puisquाड तो डाक साफ का जो ताज़ों के इंटर्वेंशन काडियालोजी से हैं और आपको सुनगे ताज़ूप भी होगा और खुशी भी होगी के डाक साफ ने तकरीबाद 10,000 अंजियोग्राम हेदराबाद में केर गुरूप में किये हैं और उसमें से 3,000 अंजियोप्लास्टी किये हैं तो उसके हिसाब से क्या है मौनों डाक साफ ने 10,000 अंजियोग्राम और 30,000 अंजियोप्लास्टी किये हैं और यह हमारे लिए खुश्क्रिस्मती की बात है आज हमारे साथ हैं डाक्टर नेरमन कुमार साफ मैं समस्ता हूं ये थालियों की गोरी में उस्टेबाद करें आपके रेक्टर के आपके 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 सिस्पिमें की थालियों सब्सक्रिया